अलो फ्रेन्स, mei youtube channel à knowledge ip. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि कैसे हम पुराने exam के paper डाउनलोड कर सकते हैं ? दोस्तो हम सीखेंगी कि कैसे हम बर्ग 2 के या बर्ग 1 के पेपर डाउनलोड कर सकते हैं, जो हमें बर्ग 3 में useful की मतलब उनको देखकर, हम अपना pattern निर्धाहित कर सकते हैं कि किस टाइब के question exam में आते हैं खास करके pedagogy के लिए तो friends अगर पहली बार आप मेरे चैनल पर आये हो तो चैनल को like कर लें subscribe कर लें और bell icon को press कर लें जिसे की ऐसे useful video का notification आपको मिलता रहे तो friends start करते हैं सबसे पहले आपको अपने mobile पर आपका searching browser उसको open कर लेना है Google Chrome को और फिर उसमें आपको type करना है simply peb teb mp.government.e और friends जैसे यह आपको screen पर आजाए तो इस पर आपको search कर देना है search करने के बाद आपकी screen पर पीवी का home page आ जाएगा उस पर आपको option मिलेंगे English और Hindi friends जो भी आपके लिए comfortable हो उस पर आप click कर दें जैसे हम Hindi पर click कर देते हैं तो इंदी का हमारा नया page open हो गया है left side job भीहरतियों के लिए जो option है उस पर नीचे चलते जाना है परिक्षा कारिक्राम उसके नीचे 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 आपको आते जाना है पराने प्रशन पत्र और नीचे आते जाना है आपको जो लिखा है बर्ग 2 का पुराना पेपर तो फ्रेंट्स यहां से हम सेलेक्ट कर लेते हैं बर्ग 2 का जो लिखा है 2018 eligibility test exam का नाम था middle school teaching ability test जो वहां से हमको डाउट करना है और अगर हमको बर्ग 1 के देखने है तो हम उसके नीचे high school teacher ability test पर click कर सकते हैं तो फ्रेंट्स हमें middle के देखना है तो हम middle पर click कर देते हैं जैसे हम middle school teaching test पर click करेंगे तो friends हमारी screen पर बहुत सारे option आजाएंगे जैसे कि इन 3 options में से हमको select करना कि किस पर तो friends हमें first पर click कर देना है middle school teaching ability test पर तो friends जैसे हम उस पर click करेंगे तो हमारी सामने ये 3 option आजाएंगे कि आपको shift 1 के चाहिए shift 2 के चाहिए और friends अगर आपको इनके जो answer चाहिए तो आपको click करना पड़ेगा model answer की uploaded जो हुए है तो friends इसमें आपको answer के साथ वो questions paper मिल जाएंगे friends simple ही है अगर आपको Hindi English के देखना है तो आपको मिल जाएंगे English Hindi के देखना है मैस के देखना हो तो सभी प्रकार के आपको यहां से question मिल जाएंगे तो friends यहां से आप date wise और shift wise भी आप select कर सकते हैं और आपने जो exam दिया होगा उसका paper भी आपको यहां से download कर सकते हैं तो बहुत easy है और बहुत ही simple है तो मैं आपको एक करके भी दिखा देता हूँ तो friends हम जैसे करके देख लेते हैं एक मार्च का तो हमने हिंदी प्लस इंग्लिस पर क्लिक किया है वो download होने लगा है और download होकर automatic tick आपके mobile पर open हो जाएगा कि आप उसे open कर लिए दोस्तों यह आ गया है eligible test एक मार्च का जो हमने download किया था यहां से आप पूरे option देख सकते हैं उसका correct answer देख सकते हैं और friends A to Z आपको यहां से मिल जाएगा तो friends यह हमने आपको बताया कि कैसे आप Hindi English किसी भी subject के आपका old paper उसको download कर सकते हैं और किसी भी exam का आपको यहां से निकाल सकते हैं इन पेपर से हमें बहुत ही help मिलती है और हमें एक pattern पता चलता है कि आने वाले exam किस टाइप के होने वाले तो friends यह बहुत ही useful वीडियो है आपको वीडियो कैसे लगा अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें शे करें जिससे आपके सभी दोस्तों को इसकी जनकारी मिल सकें और सभी इसका फायदा उठा सकें तो friends जब तक के लिए जय हिन जय भारत थेंक यूप वाचिंग